प्रिय भक्तों, आप लोगों को पता है कि हम जो भी वीडियो बनाते हैं वह हमेशा अघोरी, तांत्रिक, भगत, ओझा के ऊपर बनाते हैं और सिखाते भी हैं। हमारी कई बातें ऐसा होता है जो साधारण लोगों को समझ में नहीं आता होगा, कोई बात नहीं, पर जो भी जानकार व्यक्ति है उन्हें बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आता होगा और वह इस वीडियो को अच्छी तरह से देखता भी होगा और एक वीडियो को पांच-पांच बार चलाकर सुनता भी होगा, जो जानकार व्यक्ति होगा। और जो व्यक्ति जानकार नहीं होगा उनके लिए ये वीडियो अच्छा नहीं होगा, मतलब उसे अच्छा नहीं लगेगा। अच्छा तो है ही, नॉलेज वाला वीडियो है, जानकारी देता हूँ तो अच्छा ही है, पर वो देखना पसंद नहीं करते, क्योंकि इस मामले में यदि उन्हें ज़रूरत पड़ता भी है तो वो किसी जानकार व्यक्ति से काम करा लेंगे, दिखवा लेंगे, ठीक भी करा लेंगे, परंतु जानकारी कई लोग लेना पसंद नहीं करते। हाँ, जानकारी किसे चाहिए? जो इस लाइन में उतरना चाहता है, इस चीज़ को प्राप्त करना चाहता है, इस शक्ति को हासिल करके लोगों को भलाई करना चाहता है, लोगों को उपकार करना चाहता है। तो एक चीज़ तो आपको पता ही है कि जब तक आप अपनी चिंता कर रहे हैं तब तक आप दूसरों का चिंता दूर नहीं कर सकते। यदि आपको अपनी चिंता याद ना हो तो आप दूसरों का चिंता दूर कर सकते हैं। जो साधक होता है, जो दूसरे की उपकार की बात सोचता है, वह खुद की चिंता नहीं करता। उन्हें खाने को कल मिलेगा कि नहीं इसकी भी परवाह नहीं होता। जो असली साधक होता है वह हमेशा दूसरे के बारे में सोचता है, दूसरों को भलाई होता है तो खुद ब खुद उनका भी भलाई हो जाता है। आपको मदद करने के लिए अघोरी, तांत्रिक बाबा, पंडित जी और ओझा, धाम धामिन, इस तरह के कई ऐसे अवधूत जो पद है अपना प्राप्त करते हैं और अपनी चिंता त्याग कर आप लोगों के घर जाते हैं, आप लोगों को भलाई करते हैं और आप लोग उनसे भलाई करवाते हैं। और कई लोग उन्हें कुछ देना पसंद नहीं करते। कई लोग फ्री में काम करवाना चाहते हैं, कई लोग सोचते हैं कि चलो भाई इनका भी बाल बच्चा होगा तो पेट सबका भरना चाहिए, तो वो उन्हें कुछ देते हैं, देना चाहिए। क्योंकि जो भगत होते हैं, कई भगत मांग नहीं सकते, मांगने में शर्मिंदगी महसूस होता है, तो मांगना अच्छा नहीं समझा जाता, तो इसलिए काम कर देते हैं और वहाँ से चल देते हैं। यदि आपकी इच्छा है तो आप दे सकते हैं, ऐसा बोलते हैं, लेकिन आपकी इच्छा होना चाहिए कि आप कुछ न कुछ ऐसे व्यक्ति को दें जो आपको हमेशा भलाई करना चाहता है, आपके भले के बारे में सोचता है, उनको आपको देना चाहिए, क्योंकि वो अपना कीमती समय बर्बाद करके आपके भलाई के लिए आया है, तो आपका फर्ज बनता है कि आपको उन व्यक्तियों को देना चाहिए जो आपके भला के लिए सोचा है। परंतु उसके विपरीत होता है यहाँ पर कई लोग जो इस तरह के कैटेगरी को आते हैं, सोचते वाले आते हैं, वो दे देते हैं। जातिवाद की बात नहीं होता, हर जाति में ऐसा व्यक्ति होता है जो फ्री का खाना पसंद करता है। तो जो व्यक्ति आपका कीमती समय, अपना बाल बच्चा, बाप मतारी, मम्मी पापा को छोड़ करके आपको भला के लिए आया है और आपकी उपकार करके ही जाएगा, ये आपको पूरा गारंटी के साथ विश्वास है, फिर भी आप उन्हें कुछ देना नहीं चाहते। ये बात अलग है कि वो मांगना नहीं चाहता, परंतु आप देना भी नहीं चाहते। ये वीडियो जो भी भाई देखते हैं, आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। जो काम आप लोग करते हैं उसका कुछ न कुछ आपको चाहिए होता है। यदि आप राजमिस्त्री है तो आप किसी के यहाँ काम करते हैं तो आप किसी के यहाँ एक दिन भी उधारी काम नहीं कर सकते। आप किसी भी तरह की टेक्निकल मिस्त्री है, मशीन बनाना जानते हैं, कोई इंजन होता है उसे बनाना जानते हैं, तो आप किसी का काम फ्री में एक घंटा भी नहीं करते। उसके लिए आपको कुछ न कुछ चाहिए होता है। और कोई भी भगत आपको यदि भलाई के लिए सोचा है और आया भी है आपके घर, या आप उनके घर गए हैं या उनके आश्रम गए हैं, तो उनको मांगने में दिक्कत होता है। कई देवियां मना कर देते हैं कि मांगना नहीं, खुद से दे दे तो ले लेना। कई देवी देवता होते हैं जो मांगने से रुष्ट हो जाते हैं। पैसा मांगने से देवी देवता नाराज हो जाते हैं। क्या देवी देवता उन्हें कमा करके खिलाएगा? खुद कमाना पड़ता है तब पेट भरता है, आपको भी पता है। इसलिए आपको सोचने के लिए एक बात बताता हूँ। आप किसी पंडित जी से पूजा करवाए हो, हर विधि पर हर विधि पर दक्षिणा रखने की बात करता है। वहीं पर भगत उसके विपरीत होता है। आप भगवान की पूजा करते हो तो हर विधि पर दक्षिणा रखने की बात होती है, लेकिन भगत कोई भी विधि करता है तो उसमें दक्षिणा रखने की बात नहीं करता, ना आपसे मांगने का प्रयास करता है। इसलिए कि कहीं हमारा देवी देवता रुष्ट न हो जाए, नाराज न हो जाए। और कई भगत जो होते हैं वो तो कह देते हैं कि भाई खर्चा देगा तो आएंगे, नहीं तो नहीं आएंगे। और कई भगत कह नहीं सकते, कह नहीं पाते, तो उनको देना जरूरी है। आप लोग ज़रूर से देने का प्रयास कीजिएगा। जो भी जुड़े, जो भी आपको उपलब्ध हो, आपकी इच्छा हो कि हमें इतना देना है, दीजिएगा। तो वो व्यक्ति खुश हो करके आपकी घर की और ज़्यादा अच्छी तरह से देखभाल करेगा और अच्छा भी करेगा। नहीं देने से क्या होगा कि हो सकता है उसको लेने का मन हो और आप उन्हें कुछ दिए नहीं, तो हो सकता है एक दो दिन के लिए ठीक रखेगा और इसके बाद वो व्यक्ति जो भी शक्ति, नकारात्मक शक्ति आपके घर से पकड़ के ले गया होगा, उसे छोड़ देगा, उसे फिर जहाँ से पकड़ा है वहीं छोड़ देगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने देखा कि आप उन्हें कुछ दे पाते हो या नहीं। वो मांग नहीं रहा, इसका मतलब ये नहीं हो सकता कि उसे आपसे कुछ चाहिए नहीं। हर व्यक्ति अपना समय का पैसा लेता है। हर व्यक्ति जहाँ भी समय देता है वहाँ से कुछ अर्निंग करने का सोचता है। तो क्या एक भगत ही बुर्बक है जो आपको फ्री में हमेशा के लिए काम करता रहेगा? तो इस चीज़ को आप गौर से सोचिएगा। किसी को ये वीडियो ख़राब लगा हो तो क्षमा चाहते हैं, परंतु ये हकीकत है।